साड़ा बार सुधी कांटों पोचवा आवे हो छे आप सवन आवाज थिये ख्याल आवे छे कि ब्रह्म सत्रमा मन उचो उलागे छे और भोजन सत्रत्रमन गई हो उलागे छे बोलो स्री लक्ष्मी नारायन देवनी आजना पवित्र पावन प्रसंग मा निमित छे उत्सवनो परंपुज्य सद्गुरु स्वामी नंद की सोड़ दाज्जी स्वामी स्मृती महट्सव एना अंतरगत ब्रह्म सत्र साथे साथे व्याक्यान माला यगनादिक कार्यक्रमो अनि येनु आयोजन ये मंडप मा उपस्थीत व्यासासन उपर विराजमान परंपुज्य सद्गुरु ब्रह्मनिष्ट संतुरुंद मा स्रेष्ट जमने केवाई एवा घंश्याम प्रकास दाज्जी साथ्री स्वामी अई आज मारी वगलमा बेठेला वयोवरुत तपोनिष्ट जेने गुरुतुल्यक एवा भक्ति किश्वर्दाश्जी स्वामी एक चेर खाली छे जे वादकरी स्वामी ए मोगट स्वामी बाजुमा व्यासासन उपर बिराजमान परंपुज्य स्वामी मारे विश्व मित्रता जेवोई नातो छे यने गुरु सिष्वयनोई नातो जेमने राख्यो छे एवा विश्णु स्वामी आ महोट स्वामा उपस्थीत सारंगपुर मंदिनना मुख्य महन स्वामी श्री ब्रह्मनिष्ट संतवरुंद महोट स्वना मुख्य यजमान श्रियो, कथाना यजमान श्रियो, यग्नना यजमान श्रियो, सहिता पाठी विद्वानो दरेक ब्रह्मसस्त्र ना वालाहरी बगतो सज्जेनो सवथी पेला आनंद ये वात नो थाई छे, क्या सभामा कोई जातनो भेद भाव देखातो नथी तमारी औने संतोनी वच्चे नो कोई पन अंतर देखातो नथी अने एटला आज माटे तो अंदर नी जे वातो छे, जे पेटी नी अंदर नी वातो छे ये ओपन थाई छे हमना आज व्यासासन उपर थी जेनो स्मृति महत सो उजवाई रहा छोए एवा नंद किशोर दाश्जी स्वामी ये मनू जीवन कवन केवातो तो अने येना वक्ता आता पुझ्य शास्त्री स्वामी घंशाम प्रकास दाश्जी स्वामी स्वयम घंशाम प्रकास दाश्जी स्वामी नू जीवन उपर थोड़ोग प्रकास पाड़ता याना वक्ता हता विश्णु स्वामी लेकिन थोडोक तफावद भेद मने देखाणो नंद किशोरदाश्जी स्वामी नो नाम पोपड और पोपड भगत मा थी सद्गुरुना शर्णे जाता नाम पड़ियो नंद किशोरदाश्जी स्वामी जैरे विश्णु स्वामी एक चादर राखी बदीज वातों लाफा मारवा सुधी नी करी क्यां जगड़या एनी वातों करी पण सुरत मा जैरे गंशाम स्वामी आवया और गंशाम स्वामी ये साधू थवानी इच्छा करी तो त्यारे पण नाम गंशाम स्वामी जबोल्या के गंशाम स्वामी आवया तो पेल्ला ये नाम गंशाम स्वामी अथू, त्यार पची दिक्षा लिधीं अने दिक्षा लिधा पची नाम गंशाम स्वामी पड़ियू, थोडोग आ बेद देखानों विचारतों दोग अमना नाम आवे, अमना नाम आवे, पन नाम नु आवेू, गणिक वाद तो परन्तु दरेक संतो ना मुखेक वाद सांबली में के स्वामी भोडा अबू हता। आज भोडा मा भगवान आवा जे नामा भगवान हो येवा संत ना शरण मा जारे घंशाम स्वामी जेवा संत गया ये जीवन जारे युवान अवस्था मा सोप्यू तो आज एज अनुभूति आपने व्यास पीटू पर देखाई रही चे जाने नंद किशोर दाज जी स्वा स्वामी ज़ आपनी वच्च के उपस्तीद हो और एना मा जे दयालूता एना मा जे सादूता एनुज जे तब ये मैन तमें नोतू जोई पनाज व्यास पीटू पर स्वामी जारे बेठा छे एमने जो ये त्यारे म लागे एक नन्द किशोर स्वामी के वा महा न शे नंद क पिषयों स्वामीनी महांताने साधूता अने दोर आगल खेशता खेशता जारे जहे ट्यारे ये गंशाम स्वामी आवे त्यार पछी नराइन सुरुप स्वामी के वैकुणड चरण दाज जी स्वामी हरी प्रिय दाज जी स्वामी आधारानन स्वामी औने छिल्ले छेडों पोंचे छे मुक्तान स्वामी सुदी आज स्वामी ये वाद करी कि आज आ पद औने प्रतिष्ठा मेलवा मा घणाय अपमान घणाय घूटडा सहन करवा पढ़्या छे निक करवा पढ़्षे तो करीश पन संप्रदाय माटे आ जीवन छे तो हमेशा समर्पित राखेश आजे संस्कार, आजे वार्सों छे ये वार्सों मेलवा थी नथी मलतो मित्रों पद औने प्रतिष्ठा पद औने पदवी रुपिया थी मले लेकिन प्रतिष्ठा जे मलवी ये तो गुरुना अशिर्वाद होई ये वार्सों जो होई नेनी आरे जोडाई ये तो प्रतिष्ठा मले येमने न मले तो मुक्तानन स्वामी, मुक्तानन स्वामी नो जी वार्सो तो सद्गुरुनी परंपरा मा चाल्यो आउता आउता आज नंदकिशोर स्वामी थकी भक्ति स्वामी और मुगट स्वामी थकी जारे पुझजपाद घंशाम स्वामी मा ये देखाई छे तो आवाज सद्गुरुनी साथे जीवन ने जड़ी दे जो के जेनाथिया विशाल संसार मा आपनी पतंग व्यवस्थित उड़्या करे पतंग और पतंगा बेशब्द छे पतंग और पतंगा पतंग की डोर किसी के हाथ में है तब तक वही पतंग अनंत आकाश में निशन्षय विश्रन करती रहती है पतंग नी डोरी ज्या सुधी बिजाना हाथ मा छे प्या सुधी ये पतंग ने कोई वांधो न थी सेज पन गोथा खाईने नीची आवा मडेने तरत ओलो दोरी जेना हाथ मा ये ठुमका मारी मारीन पतंग ने स्थीर करी दे जब की पतंगा याने पतंग्यू स्वतंत्र होई छे स्वच्छन्दी होई छे जेने कोई सद्गुरू येनो शर्णू मलिव न होई आवा सद्गुरूना चरण मा गयो न होई तो ये पतंगो स्वतंत्र होवाने कारणे ओलू दीवो जे जलतो होई छे नी लाइट मा अंजाई जई अने लाइट मा अंदर पोताना जीवन ने होमी देतु होई छे डश्ट बीन मा जाता वार नथी लागती अ संसार मा सुखे थी निशान्ती थी जीवन जीवा जो मागता होई तो आवा सद्गुरूना चरण मा जीवन ने समिर्पिद करी दे जो तोज आ ब्रह्म सत्रनी सफलताने सार्थकता के वाशे किटलो मेहनत और पुरशार्थ ने दाखडो पुझे स्वामी है आ उमर मा आ गुरू कुलनी जारे पायानी वाद करी सद्गुरू पुराणी स्वामी जगत प्रकास दाजजी स्वामी ये वखत ना संतो कांडू उपकडी ने लईने आईयां आवया अईया हमने बेसाड्या एक इमारतनू निर्मान करवानी भलामन करी के सट्संग नी सेवा आना माध्य में करो तूका गाढा मा खाली आ इमारत नही ये पची लोयाधाम होई तोЁ भले के अमेरिकानी भूमी मा होई तो भले गामडाओन ना मंदिर होई तो भले सद्गुरी नी आरे तमई जिवन जडशो ने, तो तमारु जीवन दीपी उटशे। संतो ना शरण मा रेशू, ए महान पुरुषो नो जे मार्गदर्शन चे प्रमाने रेशू, तो आ कल युग मा आपनी जीवन रूपी पतंग ने क्या आई पन कोई वांदो नहीं आवे, कोई जातनी तकलिप नहीं थाई, पन स्वच्छंदी बनीन फर्शूने, तो एक दिव डश्ट बिनमा जाता वार नहीं लागे, मित्रो बे रस्ता चे उपर जावाना, शिखर उपर पोचवाना बे रस्ता चे, एक महनती पुरुषार्थती दाख़डो करीने पन शिखर उपर पोहँचाई चे, और एक वगर महनते पन रातो रात करोड़ पती बनी शकाई चे, जे कागल मां चटनी लिधी होई, मर्चा लिधा होई, खाई अने कागल फेंक्यो, पवननु जोकू आव्यो, कागल उडियो, उडिने महलना शिखर उपरेने जाता वार न लागी, पोची गयो तरत, पन ये क्षणिक मात्र त्यां टकतो होई छे, जे वो पवन शांत थयो, चड़्या उपर साप सुपाई करी, कागल ने डूचो करीन डस्ट बिन मा नाखी दिदो, तो धजाई पन मंदिर ना शिखर उपर फरके छे, ये त्यां सुधी फरकती रेवाने, कि जां सुधी उला डंड ना आधारे छे, ने त्यां सुधी एनो कोई वांको वाल करी शके नथी, एम होने तमें बे रस्ता छे, एक बीजे रस्ते पन शिखर उपर पहुचाई छे, लेकिन ये सूखन शांती नहीं आपे, आवा सदगुरुना आश्रय रही, अने जारे आप आगल वत्सों ने, तो काल ने कर्म पन तमारों वाल वांको नहीं करी शके, आना संसार मा सहलाई थी, तमारी नाव सामे काठे पहुची शक्षे, किसी के पास जाखिट की गर्मी है, किसी के पास लोखिट की गर्मी है, किसी के पास पाखिट की गर्मी है, तो इन संतों के पास कौन सी गर्मी है, पता है आपको, मैं बताता हूँ आपको, इन संतों के पास भी एक ग और ये भगवान देने के लिए आपके संमुख बेठें। सुरिया ने क्यारे लोटे लोटे उले ची शकातो नथी, सुरिया ने क्यारे बेटरी थी बतावी शकातो नथी, यहनी महानता जेटलू आपने गाये ने यह ओछून ओछू होई छे, एम मारो केवानो भाव चे, पुझ्य गंश्याम स्वामी, जे अहिया व्यासपीट उपर आम अंडप नियवित्चे बेसी, और सद्गुरु स्वामी स्री नंद किशोरदास जी स्वामी, और इमना जीवन कवन ने विहवडावी रहा चे, आज मनेन तमने आवा महापूरुषो ना जीवन कवन मा गोथा खावानो जे चांस मले और खरे खर भगतो एवा संतो ना ज आज आपने सों आंगली चिंदवा वाला बन्या, फलाना स्वामी आउ करे, फलाना स्वामी ते करे, फला स्वामी आ करियू, जो कुछ किया करने दो, लेकिन आपनों महात्म्याने महिमानी कडी, एक वाद हमेशा याद राग जो, गुण ने दोस्ती भरेली सुरुष्टी तमारामाई पांच्टका दुर्गुण हशे, अमारामाई हशे, सोय सोटका सदगुणे यूक्त कोई न थी, सदगुण ने जोता शिक्षू महाराजे ध्यान दोर्यूच्व आपनों के गुण ग्राही द्रष्टी राग जो, तो संतोनी साथे जीवन जडाएला रेशे, त आटे जे महात्मेने महिमानों जे स्ट्वूच्व न थावा देशो, अवा दीवी प्रसंग माँ पुझ्य सदगुरु सास्त्री स्वामियम ना संतो है, जे मने अमंत्रित करी आहूत कर्यों, और या घणी वखत निकलवानों थयू छे, लकिन एक वात चोकस कई इस, कि स्वामी याद कर्या पुराणी स्वामी ने बेचार वखत कि स्वामी ना कारणे जा संस्था चे, तो महापुर्शों कोई ने कोई निमित बनावता हो चे, बागी भगवान नो काई के वू इच्छा चे, कि आप जिवा सत्पुरुष ने यान बेचाडिया चे, अहीं आव स्वानु बनियू, ओगणी स्थारिक नो मने टाइम आपयो तो तमारे ओगणी स्थारिक ये पदारवानु छे, लेकिन मारी कथा भूज मादा पर चालू थाई, चे, एटला माटे वू आजी आवयो च्छू, काले वूज जावानु चू, एटला माटे पुझ्य संतो ना क पुझ्य मादव प्रसाद दाश्जी स्वामी, पुझ्य जग्दि स्वामी, सास्त्री स्वामी मादव सुरूप दाश्जी स्वामी, सुरत्ती सास्त्री स्वामी जगत सुरूप दाश्जी, सर्वसंत मंदल नी शुभेच्छा शुभ कामना, आमहत सो नी एक दिविता इच भगवान ना चर्ण मा प्रात्ना करी, खोब सांती दी धाम दूमती उज्चो उजवाय, यही मंगल कामना अश्रूब शब्दो, पुझ्य अक्सन निवासी, नंद कि शुर्दास्जी स्वामी ना अशिर्वाद नी अपेक्षानी साथे, आप सो ना चर्ण मा वंदन करी, मार भादने निवीरामा पूछू, अस्तु जैस्वामे ना